Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Nitin Spinners limited की ओर से जून क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कंपनी का आउट हो चुका है। साथ में थर्टी फर्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग का भी डेट को शेड्यूल कर दिया गया है। 18 सितंबर 2023 को इसका एनुअल जनरल मीटिंग रखा गया है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि स्टैंड अलोन रिजल्ट्स आपको शो कर रहा है स्क्रीन पे और नंबर लैक्स में दिए गए हैं। फर्स्ट कॉलम है जून 23 क्वार्टर का, सेकंड कॉलम मार्च 23 क्वार्टर, थर्ड कॉलम जून 22 क्वार्टर और फोर्थ कॉलम है फाइनेंशियल ईयर 23 के रिजल्ट्स। इनकम की बात करें जो कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और अदर इनकम को ऐड करके हुआ है 618 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 656 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 709.6 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस हुआ है मटेरियल कॉस्ट में, finished goods, work in progress और स्टॉक इन ट्रेड के इन्वेंट्रीज में चेंज होना, employ benefit expenses, finance cost, depreciation, amortisation expense, power and fuel, other expenses, इन सभी को ऐड करके जो एक्सपेंस हुआ है 579 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 615.4 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 633 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी डाउन हुआ है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 38.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 40.7 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 76.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन देखने को मिल रहा है। लेकिन नेट प्रॉफिट अगर देखिएगा कंपनी का जो निकल के आया है इस बार का 28.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 38.5 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 65.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी गिरावट है, जबकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट उतना ज़्यादा गिरावट नहीं आया था। और रीज़न है क्या, टैक्स, जो कि डेफर टैक्स पिछले क्वार्टर में 7.4 करोड़ का ऐड किया गया, जबकि इस बार 3.4 करोड़ का चार्ज किया गया था। इसकी वजह से क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट बहुत ज़्यादा गिरावट आ गई, लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। ईपीएस 5.14 रुपीज़ का है, quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट देखने को मिल रहा है। कंपनी का बिजनेस सिर्फ सिंगल बिजनेस कर रही है, वो है टेक्सटाइल। कंपनी का रेवेन्यू टेक्सटाइल बिजनेस से आ रहा है, जो कि बहुत ही वीक इस बार रिजल्ट देखने को मिला है, जिसको मार्केट निगेटिव मिलेगा और उसके शेयर्स में फॉल देखने को मिल सकती है। तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.